हेलो स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब दा एविजेट अकेडमी के तरफ से मैं महम्मद आफ्तावलम प्यारे बच्चों अगर आप एनस ओपन बूर्ड के बारवी क्लास के स्टुडेंट्स हैं और सब्जेक्ट ले रखा है डाटा एंट्री ओपरेशन जिसका पेपर कोड है 336 तो प्यारे बच्चों आप लोगों को 60 नंबर में जमा करवाना होगा प्रैक्टिकल फाइल बनवा कर अपने अपने स्टेडी सेंटर पर और प्यारे बच्चों डाटा एंट्री ओपरेशन का जो प्रैक्टिकल फाइल होती है वो 60 नंबर में होती है और इसे बना कर से एक्जाम देना होता है theory exam से पहले और अगर आप अपना practical exam data entry operation का नहीं देते हैं तो आप लोगों को data entry operation के practical file के अंदर नंबर नहीं मिलेंगे और आप इस नंबर के बगएर अपना theory exam भी किलियर नहीं कर पाएंगे तो प्यारे बचों अगर आप लोगों को practical file बनानी है, आप लोगों को अभी तक ये समझ में नहीं आ रहा था, क्या हम practical file कैसी बनाएं, उसके अंदर क्या लिखना है, क्या content लिखना है, practical file को कैसे decorate करना है, क्या mistake नहीं करनी है, क्या हम PDF का print out निकाल कर अपने study center पर क्या जमा करवा सकते हैं, practical exam नकल चल सकती है या फिर नहीं, ये सारी कि सारी complete knowledge मैं आप लोगों को देने वाला हूँ, और साथी साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा, कि एक सुन्दर practical file कैसे तयार करते हैं, तो क्या है पूरा मामला इस वीडियो के अंदर, आईए इस वीडियो को फड़ा फड़ स्टा या फिर April 2022 के अंदर, क्योंकि October 2021 तता April 2022 वालों का सेम syllabus है, सेम pattern है और सेम practical file भी है, तो April वाले और अक्तूबर वाले इस वीडियो को देखकर अपना practical तयार कर सकते हैं, ये 2021 वाले बच्चों के लिए भी है और 20-21 वाले बच्चों के लिए भी है, यानि कि new session के लिए हमने ये practical file अपडेट करके आप लोगों के लिए दी है, इसके हमने आपको वीडियो बना कर दिया है, और आप इस वीडियो को देखकर अराम से अपना practical file तयार कर सकते हैं, तो आईए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए practical one है, एक practical file के अंदर आपको total 10 practical solve करने होते हैं, त तो पहले वीडियो को like कर दीजेगा, कम से कम 2-4 group के अंदर share कर दीजेगा, ताके उन बच्चों का भी फाइदा हो, जिनोंने इस subject को ले रखा है, या जिनका आप भला करना चाहते हैं, और भलाई करना कोई बुरी बात नहीं होती है, यहाँ पर देखिए हमने practical one solve किया है, और बहुत ही अच्छी तरीके से बिना किसी spelling mistake के हमने यह solve किया है, जैसा दिया है, आप वैसा के वैसा अपनी practical file के अंदर लिख दीजेए, और प्यारे बच्चों, practical file कैसे decorate करना चाहिए, कौन से pages पर लिखना चाहिए, उसको किस तरीके से आप सजाएंगे, decorate करेंगे, और practical exam के अंदर आप से कौन कौन से question पूछे आएंगे, उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना दिया है, क्योंकि सब कुछ अगर मैं इस वीडियो में बताने लगूँगा, तो फिर वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाएगी, तो यहां पर आप सारा का सारा जैसा दिया है वैसा उतार लीजिए, और प्यारे बच्चो अगर आपको वीडियो देखकर अपना practical उतारने में दिक्कत हो रही हो, तो फिर आप इसका हमसे PDF पर्चेस कर सकते हैं, PDF लेने के लिए आपको simply क्या करना है, कि वीडियो को like करना है, इसका screenshot लेना है, और आप हमें हमारे WhatsApp discount लीजिए और अपना practical जो है तैयार कर लीजिए, यहाँ पर practical 3 जो है वो शुरू हो चुका है, आप इसे देखकर उतार लीजिए, और यहाँ पर आप पिक्चर देख पाएंगे प्यार बच्चो यह पिक्चर आप लोगों को PDF के अंदर बहुत अच्छे से clear मिलेगी, जिस ऐसा नहों कि आप जो है बहुत पतली practical फाइल बना लें, जिसके अंदर बहुत कम content हो, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, और आप लोगों को practical फाइल सिर्फ वो ही लगानी है, जिसके एक साइड में lining होता है, और दूसरे साइड में आपका plain pages होता है, plain pages वाले साइड मे आप लोगों को picture paste करनी है, और lining वाले साइड में आप लोगों को ये सारा content लिखना है, यहाँ पर आप देख पाएंगे practical 4 start हो चुका है, और practical 4 आपका Microsoft Word से related है, और प्यारे बच्चों हमने home science, painting और दूसरे subject के भी practical तयार कर दिये हैं, आप उनको भी देख सकते हैं, ठीक ह आप पर आपका practical 5 start हो रहा है, जारली जीए फड़ा फड़ प्रैक्टिकल 5 भी, प्यारे बच्चों मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर 10 के 10 practical दे रहा हूं, ताकि आप लोगों को part 1, part 2 का wait ना करना पड़े, क्योंकि कई सारे बच्चे मुझे comment करके कहते हैं कि sir, part 2 जल्दी बना दीजिए, हमें लेट हो रहा है, तो आप लोगों की सुविधा के अनुसार, मैंने पूरी की पूरी वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर दी है, एक बार में ही, लेकिन आप लोगों की responsibility बढ़ जाती है, आप लोगों को इस वीडियो को जादा से जाद शेयर करना है, ताकि उन सभी गरीब बच्चों का फाइदा हो सके, जिनको इस वीडियो की जरूरत है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता कि practical फाइल के अंदर क्या लिखना है, कैसे लिखना है, वो सब जो हैं बहुत जादा परेशान है, और ऐसे में जो आज देख पाएंगे, प्रैक्टिकल सिक्स शुरू हो चुका है, उतार लिजिए, अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, मैं हिंदी में भी इसकी वीडियो अपलोड कर दूँगा, ये याद रखेंगे जो पिक्चर है आप इसका प्रिंट आउट निकलवा कर पेस्ट कर लेंगे, अगर आप लोगों की ड्राइंग अच्छी है, तो आप ड्राइंग भी बना सकते हैं, यहाँ पर प्रैक्टिकल सेवन शुरू हो चुका है, तो आप उतार लिजिए, वीडियो को पाउस करके, इसका स्क्रीन श रुपे का बिलकुल नहीं मिलेगा, अगर आप वीडियो को लाइक करके स्क्रीन शॉट लेते हैं, और हमें हमारे वाटसप नंबर पर सेंड करते हैं, तो यह पीडियाफ आप लोगों को 20 रुपीज में मिल सकता है, लेकिन यह लिमिटेड पीरियेड आफर है, आप इसे ज जल्दी से जल्दी अपना प्रैक्टिकल तैयार कर लें, प्रैक्टिकल नाइन भी स्टार्ट हो चुका है, आप उतार लीजिए, और इस तरीके से आप लोगों का प्रैक्टिकल कंप्लीट होता है, और किसी भी सब्जेक्ट का अगर आप लोगों को प्रैक्टिकल चाहिए पर ही देना होता है इसे बनाकर अपने study center पर अगर आप लेकर जाते हैं तो आप लोगों को oral test देना होगा और आप लोगों को marks दे दिये जाते हैं ठीक है तो इस तरीके से आप अपना practical तयार कर लें यहाँ पर practical अपने चैनल को अगर आपने subscribe नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक तो जरूरी करें क्योंकि वीडियो को जब आप लाइक करते हैं तो हमारा मनोबल बढ़ता है और हम आप लोगों के लिए फिर इसी तरह की अच्छा अच्छी वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट होते रहते हैं वीडियो को आज तक देखने के लिए आप सभी बच्चों का तहदिल से शुक्रिया